असलाम उलेकुम दोस्तो तो फाइनल में इद आही गई एक बार चेक कर लीजिएगा के इद पैकेज के सारे वीडियो आप लोग देखे या नहीं अगर नहीं देखे तो उसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है मैं एक एक वीडियो आप लोगों को फिर से एक बार र जाएंगे उसको हम किस तरह स्टोर करके रख सकते हैं अप टू लांग टम तक ये वीडियो अगर नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जाकर देख लीजिए तो नेक्स्ट ज्यादा अरख किस तरह निकाले एक ही ट्रिप में ज्यादा से ज्यादा अरख निकालने के लिए हमें कौन से टिप्स को फालो करना पड़ेगा और उसको किस तरह प्रिपेर करना पड़ेगा वो वीडियो अगर आप लोग नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जाकर देख लीजिए और जैसा मैं यहाँ पर वीडियो में सीक्वेंस नेंबर वाइस बता रही हूं उसी तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोगों को वीडियो लिंक्स नेंबर वाइस मिल जाएंगे एक ही बार कौन को किस तरह प्रिपेर करें और किस तरह फिल करें आप लोगों को इस वीडियो में कम्प्लीट डिटेल्स मिल जाए से उसका कलर किस तरह आएगा और उसको किस तरह प्रिपेर करना है वो वीडियो अगर नहीं देखी तो जाकर देख लीजेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नेंबर तर्ड प्लेस पर वो वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा इस नाच्रल हेना रेसिपी से भी हातों पर ब हेर बाम रेसिपी घर पर ही किस तरह प्रिपेर करते ही लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो नेक्स्ट देखते हैं हेना पेस्ट को स्टॉकिंग्स की हेल्प से स्ट्रेइन किस तरह करें जिसकी वज़ा से हेना पेस्ट स्मूथ एंड सिल्की बनता है वो व तो देखने हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ जो कि आइसिंग बैग या पाइपिंग बैग घर पर ही किस तरह से सिंपुल से प्लास्टिक कवर की हेल्प से रोल करके प्रिपेर कर सकते हैं दो तीन बैक्स के लिए हम मार्केट से बाइ करने की ज़रुत नहीं है घर पर ही सिंपुल से प्रिपेर करके हम उसकी हेल्प से कौन्स को फिल कर सकते हैं वो वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा देख लीजिएगा तो नेक्स्ट देखेंगे नीलगीरी आईल को बिना एड के घर पर ही हेना पेस्ट किस तरह प्रिपेर करेंगे सिंपुल इंग्रिडेंट से जिसकी वज़ा से हेना का कलर भी डार काएगा वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिए तो नेक्स्ट देखेंगे सेलो शीट्स को प्रिकर्ट्स प्रिपेर करके पहले ही किस तरह प्रिपेर करके रख लें क्यूंकि कौन्स बनाते वखत इजी हो जाएगा वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है देख लीजिए तो नेक्स्ट भी हेना का कलर बहुत ही अच्छा आएगा और तीन आइल्स भी नैच्रल आइल्स है पर फिर भी नेंबर वन प्लेस पर कौन सा आइल है देखने के लिए तीन हेना रेसिपी को अपने हातों पर अपले करने के बाद नेंबर वन प्लेस पर किस आइल का कलर आएगा देखने क लिए लिए लेंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा तो नेक्स्ट आता है जोया की इत की महंदी जी हां फाइनल वीडियो ये था के जोया अपने हाथों पर इत की महंदी रेसिपी प्रिपेर करने के लिए कौन से आइस को एड़ किया और उसकी रेसिपी की व को अभी तक सब्सक्राइब नहीं गया तो जल्दी से चानल को सब्सक्राइब कर दीजिये लाइक कर दीजिये और शेयर करना ना बुले तो फाइनल वीडियो ये ही रेसिपी से प्रिपेरों पर अपले करने के बाद किस तरह आयेगा उसका स्टेन तो दोस्तो हों फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूँ आपकी जोया